अग्याइज वेल्कम टू एक्जाम अंटर दोस्तों बिहार के स्पेशल में आपका स्वागत है आपको पता होना चाहिए कि आज के क्लास जो है दोस्तों पच्वा क्लास है अगर आप किये नहीं होंगे तो इससे पहले जो चार क्लास वह आप जाकर देख सकते हैं दोस्तों इसमें हम लोग तीन क्लास जो हैं जो है और आज हम लोग करने जा रहा है कर तो गके अंट कर सकते हैं वहाँ पर आपको मिल जाएगा और इससे हमें क्या होगा दोस्तों कि जो कमी एक्जाम में सीडी पियो ठीक है ना 67 वीपिए सी प्रिलिम्स और ओभर जो कोई भी एक्जाम है बिहार से रिलेटेड और बिपिए से रिलेटेड होने वाला जो है इपकमिंग 68 69 जो भ 55 में भिहार को नितासे बिहार को लिट किए थे किश्चन 1 है कि बताईये कि कुवर Hahn Pixel 2 के सयोग कि लडाई दोस्तो इसमें क्या हुआ था कि कुवर सिंग ने नाना साहेब को रिवा की लड़ाई में सेयोग किया था अगर हम देखे तो दिसमबर 1857 में कुवर सिंग ने रिवा में नाना साहेब के साथ मिलकर अंग्रेज के साथ यूद किया था और बाद में उन है आजमगड में अंग्रेजों को पराजित किया तो सुचो कितना इंपोर्टेंट रोल था अंग्रेजों को पराजित कर दिया आजमगड में ठीक है तो I hope फर्स्ट आपको किलियर हो गया होगा अब आते हैं question number second के तरफ question number second है कि एक करांतिकारी बुक है English में देखो which revolutionary book was banned by British government किस करांतिकारी बुक करांतिकारी पूस्तक को British सरकार ने प्रतिवन्द लगाया था ठीक है तो अब देखो अब गनेश का था वीर गथा देशहर का था सिवा जी का था ठीक है तो दोस्तो इसका answer हो जाएगा देशहर का था option three अब सोचो देखो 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 करांतिकारी बुक था रिवुलुशनरी बुक था अगर हम इसको देखे तो इसका जो author है दोस्तो author का नाम आप याद रख लिए याद रख लिए अधर का नाम है सखा राम सखा राम सखा राम जो थे सखा राम गनेश पुरा नम कहा है सखा राम गनेश साखा नाम गनेश इन्होंने क्या किया था दोस्तों कि इन्होंने इस बुक को इस बुक के ऑथर थे ठीक है जिस पर ब्रीटिश ने प्रतिवन लगा दिया था अब आते हैं कुशन नमबर थ्री कुशन नमबर थ्री बोल रहा है अब उसका हिंदी में अगर देखे तो बाबु कुवर सिंग ने कहां बंदू के यो गोला बारूत बनाने वाले करखाना कहां अस्थापित किया था ओप्सन है जगदी स्पूर ठीक है रुहतास सासाराम और आरा ठीक है तो इसका एंसर क्या होगा दोस्तों अब बताए हमें अगर देखे तो कुवर सिंग ने जगदी स्पूर में बंदूक यो गोला बारूत बनाने का एकरखाना अस्थापित किया था जिसका यूज 1857 के लड़ाई में उन्होंने किया था इसका एंसर हो जाएगा जगदी स्पूर ठीक है अब आते हैं कुश्चन नंबर 4 कुश्चन नंबर 4 देखो दोस्तों वाट वाज दो रीजन वाट वाज दो रीजन वाट वाज दो रीजन इसका एंसर होगा कि इस दिन कुवर सिंग ने अंगरेजो पर सबसे महत्वपूर्ण विजय पाई थी अगर देखा जाएं दोस्तों कि बलिया जो है उतर परदेश के उतर परदेश में वहाँ के समीप अंगरेजों के साथ विजय होने के बाद जगदीशपूर लोटने के परियास में कुवर सिंग का 23 अपरिल 1958 को कैप्टेन डॉगलेक्स के निरितित्वा वाली ब्रेटिस सेना को बुरी तरह से प्राजित किया था लेकिन वे इस यूद में घायल हो गए थे और दो या तिन दिन पहचात उनकी मुरित्यू भी हो गए थी ठीक है? किलिर हो गया? इसलिए कि विजय पाय थी ना इसके कारण मनाया गया था अब आते हैं कुश्चन नंबर पच्वा वाज दे ब्रेटिस कमांडर ओफ बेटल ओफ बक्सर ठीक है? बेटल ओफ बक्सर सबसे पहले यहाद रखो दोस्तों कि बेटल ओफ बक्सर कब हुआ था? यह हुआ था 1764 में तो बोलना है कुश्च में ब्रेटिस कमांडर कौन था? ठीक है बक्सर के यूद में ब्रेटिस सेनापती कौन था? इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों इसका अंसर क्या होगा? इसका सलागा सर हेकटर मुन्रो ठीक है? अगर आप देखोगे तो जो ब्रिटिस जो बेटल ओब बक्सर हुआ था उसमें उसमें बंगाल के नवाब मीर कासीम ओवद के नवाब सुजावू दौला ठीक है और मुगल समराज सा आलम दिवितिये साथ मिल के हेक्टर मुन्रो से लरे थे ठीक है लेकिन क्या हुआ था कि अंग्रेजों की सेना ने जित गई थी और इन लोगों को हरा दिया गया था कुशन 06 कंपनी से उप्रांग परह आप मुड़े से एंपोटेंट इम्रेटically में थिसका एंसर बताई है इसका एंसर होगा दोस्तों 46 वा का एंसर होगा चार सा आलम द्वीतिये ने दिया था ठीक है कुश्यन नंबर 7 देखो कुश्यन नंबर 7 है दोस्तों इसका एंसर होगा ए अली गौहर ने अगर देखो दोस्तों तो 1760 में 1760 में अली गौहर ने पतना पर घेरा डाला था जिससे कैप्टेन नॉक्स के निरतित्वा में अंग्रेजी सेना को मार भागाया इस परकार बिहार में ब्रिटिस सत्वा का विरूत सर्वा पर्थम अली गौहर ने किया था याद रखे है ठीक है? कुश्यन नमबर आठवा देखो क्योंकि जग्दिस्पूर से ही कुवर बागु लीड कर रहे थे इस अंदोलन को ठीक है? कुश्यन नमबर नाइन वेन डीड वेन डीड सैयद अहमद दो ओरिजिनेटर औव वहावी मुहमेंट इन इंडिया कम टू पतना हम पिछले क्लास में पढ़े थे वहावी मुहमेंट के बारे में 3-4 कुश्यन कर लिये थे ठीक है न? तब कुश्यन उसी से है कि भारत में वहावी अंदोलन के प्रवर्तक सैयद अहमद सबसे पहला कुश्चन पुछा जा सकता है कि कौन है वहावी अंदूलं का परवर्तक इंडिया में उक्तो साया दम्मद वह पतना कब आये थे ठीक है दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि वह पतना कब आये थे 1821 में 1821 में वह पतना आये थे कुश्चन नमबर टेन देखो वेंडिट दपावर ओव वहावी अफटना इंड देखो अब वहावी मुहमेंट जब हुआ था इंडिया में उसका असर पतना में भी परा था जिसमें पतना में जो लीड रोल प्ले कर रहे थे अली ब्रदर्स कर रहे थे जिसके मारे में हम ने पिछले सेक्शन में ओलेडि किया है यहां पर कुश्चन पुछ रहा है कि पतना में वहावी की सक्तिया कब समाप्त हो गई थी तो इसका दोस्तों एंसर होगा 1870 से 1770 तक वहावी अल्मोस्ट मुहमेंट अल्मोस्ट पटना से समाप्त हो गई थी ठीक है अगर देखो तो पटना में 1865 SP में मुकदमा चला और वहावी जो मुहमेंट के जो समपोर्टर थे उनको गिरफतार कर लिया गया और उन पर मुकदमा स्टार्ट हो गया था लीडर सब थे उन लोगों को गिरफतार कर लिया गया था था ठीक है अब आईए कुश्चन नमबर 11 कुवर सिंग्ग है इस डिक्लियर्ड हिमसेल्फ द रूलर ऑफ विच डिजन वाई टेकिंग ओवर दे एरिया ठीक है यहाँ ते क्लियर हिंदी में आगर देखो को किस छेत्र पर अधिकार कर कुवर सिंग्ग ने अपने आपको किसका सासक भोसित घर दिया था ठीक है दोस्तों ते इसका एंसर होगा आरा आपको पता होगा यह बहुत ही फेमस जगा था जहांसे अथाशन नमबर 12 अनुविजड दिस्टिक कुवर सिंग इस्टिबिलिस्ट ऑथरीटी इस्टिबिलिस्ट ऑथरीटी अन मार्च 26 एटिन फिप्तियट कुवर सिंग ने 26 मार्च 2858 को किस जिला पर अधिकार अस्तापित किया था ठीक है ना बोल ला आया कि कुवर सिंग 26 मार्च 2858 को किस जिला पर अधिकार अस्तापित किया था ठीक है तो कुश्चन नमबर 12 का एंसर होगा आजमगड ठीक है ओलेडी हमने इसके बारे में फर्स्ट कलवाजे लेक्चेर में परहा है अगर आप देखोगे दोस्तों तो कुवर सिंग ने 26 मार्च 2858 को आजमगड पर अधिकार कर लिया ठीक है और आजमगड के करनल मिल मैन तथा कुवर सिंग के बीच क्या हूआ दोस्तों यूद हुआ था जिसमें अंगरेज प्राजित हुए था सबसे बड़ी बात क्या है कि अंगरेजों को प्राजित करती है थे और आजमगड पर कुव अगर इसको हिंदी में देखोगे तो मिल मैन को ठीक है अब आजा कुशन नंबर 13 कुशन नंबर 13 दोस्तों क्या बोल रहा है कि दोस्तों इसका एंसर हो जाएगा हरी किसंग ठीक है कुश्चिन नमबर चौधा फ्रम विच प्रोविंस देट कुवर सिंग लेट दे रिवॉल्ट ऑफ 1857 ठीक है हिंदी में अगर देखो तो कुवर सिंग ने अठारे सो संतावन के विद्रो का निरतित्वा किस प्रांग से किया था किस प्रोविंस से किया था ठीक है इसका एंसर हो जाएगा दोस्तो जौदा का कुवर सिंग्क ने अ' возв्षम विद्रो बिहर से किया था ठीक है गया इसां नमबर फंदारल के बिहर चैनार preciso को मंगल पांडे, who was responsible for the first spark of 1857 revolution, ठीक है, 1857 की करांती का प्रथम चिंगारी, प्रजोवलित करने वाले मंगल पांडे, प्रजोवलित करने वाले मंगल पांडे का मूल, कहां के मूल निवासी थे, ठीक है, बहुत ही important और बहुत ही interesting question है दोस्तो, आपको पता होना चाहिए, कि जो मंगल पांडे है, मंगल पांडे है, वो कहां के निवासी थे, वो बिहार के निवासी थे, ठीक है? अगर देखा जाए, तो मंगल पांडे ने, क्या हुआ दोस्तों, कि सबसे पहले जो 1857 का घटना घटी, महतुपूल जो घटना घटी, वो जनरली कहां पर हुआ? बैरेकप अर्धिकारी लेफ्टिनेंट बाग और लेफ्टिनेंट जनरल खुशन की अत्याप कर दी ठीक है तो कुश्चन पुछ रहा है कि ये कहां के मूल निवासी थे ठीक है तो वह बिहार के मूल निवासी थे बिहार में एक जगा है साहबाद वहां के मूल निवासी थे ठीक है अब आते हैं कुश्चन नमबर सोला आफटर दव देख विलायत अली दमेजर लिडर आफ वहाबी मूवमेंट वाज आपको पता होगा कि ये अली ब्रदर्स थे जिसमें से एक विलायत अली है ठीक है और एक इनायत अली थे जो ऑप्षन चार में दिया है ते बिहार में लिड कर रहे थे वहाबी मूमेंट को तो बोला जा रहा है कि विलायत अली की मुर्थी के बाद वहाबी के मेजर लीडर कौन। तो हो जाएगा इनायत अली ओप्शन चार ठीक ना विलायत अली के मिडितु के उपरां तो वहावी मुवमेंट के परमुख नेता कौन थे ओप्शन चार डेट इस इनायत अली अब आज दोस्तों कुश्चन नंबर 17 वेर वाज दमें सेंटर आप वहावी मुवमेंट बहुत टीमिपर्चन कोश्चन ने बहुत इजी कुश्चन भी वहावी मुवमेंट का क्रतक्र अक्क्राइट जिनके बहुत केम कोई अली जब सेयद अहम्मद मिश्णरी यात्रा पर निकले थे जो सेयद अहम्मद आपको पता होगा कि वो इंडिया के वहावी मुवमेंट का जो सुरवात इंडिया में किये थे और एक पहले धार्मिक मुवमेंट था जिनका में डिमांड था ब्रीटीस को हमारे चुंग जो है जो फॉरेंड हम पर रूल कर रहे हैं वो क्या अनिस्लामिक है ठीक है तो जब सहीद अहमद जो निकले थे ना यात्रा पर तो पटना के सदीक पूर मुहले में इस अंदोलन से जुर्वे जुरे महत्वकून और सेस अभी भी विद्मान है वहां पर अभी भी मिलेंगे पटना के एक जगह है जिसका नाम है साधिक पूर मुहला ठीक है तो उतना डीटेल में जाने के जहुत नहीं है बस याद अकना डेट और कहां पर था और इसका अली बर्दर्स थे ठीक है पूस्चन नंबर 1818 देखो वेर डिट दे रिवॉल्ट इन बिहार इन टीन फिप्री सेवन अ आपको तो पता होगा कि लीडर कौन थे कुवर बाबु जो आरा से लीड कर रहे थे लेकिन मुहमत हुसेन खान के लीडर्सिप में कौन से जगह पर 1857 के विद्रो हुआ था कुश्चन नंबर 18 ठीक है तो दोस्तों इसका एंसर होगा चप्रा चप्रा से हुआ था कुश्च 1857 का विद्रो का निर्दित्वा बिहार में किसने किया था ठीक है यह तो बताने के जोगत नहीं है कुवर बाबु कुवर सिंग ने किया था लास्ट कुश्चन ऑफ दे टेक है ना तर मेन अब्जेक्टिव ऑफ द वहावी मूवमेंट वाज वहावी अंदोलन का मुख्या अधिश्या क्या था तो समाजिक धार्मिक सुधार मुस्लिम पर पढ़ने वाले जो वेस्टर्न इंफ्लूएंसेज उसका विद्रो करना था भारत में ब्रेटिस सत्ता की समाप्ती इसमें से सभी इसमें से सभी तो दोस्तों इसका एंसर हो जाएगा और डीजन ठे होरा मुख्या करना था इनका मानना था की जो एक इसलिए सब और एक तरह से देखा जाते सोचल रिलिजियस रिफॉर्म भी था सब को बोला गया था कि तुम भई अपना प्योर जो इसलामिक है उसको फॉलो करो देखा जाते इसका सारे हो जाएगा दुस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं कल फिर एक सब्सक्राइब करें अगर आप इसका पीडियाफ चाहते हैं तो टेलीग्राम जो लिंक है उसको जोइन करें वहां पर आपको पीडियाफिस का दोस्तों मिलते हैं फिर से कल गुड़न आइट तो एवरेवन हैवन नाइस डे चैनल को देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभू और आपका रात भी सुभू